जिधर देखूं मुझे बस आपकी सूरत नजर आए, जमाने भर की खुशियां आपकी मुरत में नजर आए मिले चाहे सुख या मिले दुख कोई परवा नहीं मुझको, डाल दो एक नजर रहमत की मेरी दुनिया सवर जाए सभी हनुमान भक्तों को मेरा रामरा, दोस्तों आज मैं आपके लिए फिर से एक सची अनभोती लेकर आई हूँ, एक सची घटना लेकर आई हूँ लेकिन उससे पहले मैं आप से पुशना जाती हूँ, हनुमान जी से जुड़ा हुआ एक बहुत ही रोचक प्रश्न तो आप मुझे उस प्रश्न का उत्तर जल्दी से भेजिए ताकि अगले वीडियो में मैं आपका नाम लोगों तक शेयर कर सकूँ दोस्तों तो प्रश्न मेरा ये है कि हनुमान जी को माता सीता ने अश्ट सिद्धी और नौ निदि का वरदान दिया था, ये सब लोग आप सब लोग चानते होंगे तो आपको मैं आज चार नाम बताने वाली हूँ उन चारों नामों में एक नाम जो है हनुमान जी को प्राप्त निधियों में से नहीं है तो तीन नाम सही है और एक नाम गलत है तो आपको गलत नाम पहचान कर मुझे कमेंट करना है तो अब आपको बताने जा रही हूँ option number one पे है मकर दूसरे पे है कक्षब तीसरे पे है स्वर्ण और चौते पे है मकुंद तो आप ज़रा जल्दी से मुझे बताईए कि इसमें से एक कौन सा नाम है जो हनुमान जी को प्राप्त निधियों में से नहीं है और पिछली बार जो मैंने प्रश्ण पूछा था उसमें से जिन लोगों को मैंने नाम को सॉट आउट किया है उसे देखने के लिए देखती रहे है हमारा वीडियो लास्ट लग दोस्तों आज मैं जिनकी घटना आपसे शियर करने वाली हूँ आगे की सारी स्टोरी सुनाती हूँ नमस्कार दीदी मैं अपना नाम गुप्ती ही रखना चाहती हूँ और मैं मेरी परिवार में हुए हूँ हनुमान जी के एक चमतकार को आप सब भक्तों के साथ शियर करना चाहती हूँ दीदी मैं बच्पन से ही हनुमान बाबा की पूझा करते हाई हूँ मेरी मान ने हमें हनुमान जी की भक्तिकी प्रेणना सदेव दी है हमें हनुमान जी से सदेव जोड़ा है पर कुछ ऐसे कारण होए थे कुछ ऐसे प्रॉबलम सुरू हो गए कि हमने हनुमान जी की पूजा पाट करना बंद कर दिया और उसके बाद तो ऐसा लगा जैसे हमारे घर में एक के बाद एक प्रॉब्लम साने लगी और हम सब लोग बहुत परिशान हो गए मेरे साथ तो बहुत बुरा हुआ क्योंकि मेरे और मेरे भाई के पीच में इनके भाई के साथ इनकी लड़ाई जगड़ा सुरू हो गया और इनके और इनकी भाई की बाची देक्तम बंद हो गए इनके भाई ने इनसे बात करना बंद कर दिया और इनको दोस्त देने लगा कि तुमने मेरी जिन्दकी घराब कर दी है और तुम्हारी वज़े से मेरे साथ जो हुआ है वो तुम्हारी वज़े से हुआ है तो दोस्तों कितनी परिशानी होती है, कितना बुरा लगता है जब एक भाई अपनी बहन को इस तरीके से ब्लेम करें कि आप मेरे जो कश्ट हैं उसका कारण आप हो कि मैं समझ सकते हूँ आपको कितना बुरा लगा होगा दीदी हमें एक पंडीच जी से ये पता चला कि हमारे घर में किसी ने काला जादू करा दिया है जिसकी वज़े से हमारे घर में हमेशा कलेश का मौछल रहता था अमारे घर में लड़ाई जगरे बहुत जादा होते थे और हमने पंडी जी को जब पूछा तो उन्होंने बताया कि किसी ने काला जादू कराया है किसी ने बंधन कराया है और उन्होंने हमें हनुमान जी की पूजा का रास्ता दिखाया दिखाया दिदी आप विश्वास नह प्रिवार में ज़ो कलिश उने लगा और प्रिवार में जो घटने whी खत्म हो गई और मेरे और मेरे भाई के बीच में जो तीन साल से बाची बंद थी फिर से शुरूंगई तो ये चमतकार ही है जो बाबा ने मेरे साथ किया था अब तो मेरा भाई मुझे इतना क्यार करता है कि मैं जब जॉब पर जाती हूँ तो मुझे बार-बार फोन करके पुछता है कि तुम ठीक से पहुँच गई या तुमें बस मिली और कई बार मुझे कॉल भी करता है तो मेरे परिवार में आये हुए इस संकट को बाबा ने तूर किया और मैं इसके लिए बजरंग वली को अपने दिल से बहुत धन्यवाद देती हूँ वो मेरे रियल लाइफ हीरो है वो मेरे लिए सब कुछ है तो आपके लिए ही नहीं मुझे सुनने वाले ना जानी कितने लोगों के हीरो जो है रियल लाइफ हीरो जो है वो पाबा ही है मेरे भी है और बहुत सब जो लोग हैं जो बाबा को प्रेम करते हैं उन्हें हीरो ही सम सारे जो गुण हैं उनों में भरे पड़े हैं, किसी से किसी चीज की उनके अंदर वह नहीं हैं, प्रेम ही प्रेम हैं, और किसी के प्रती उनके मन में किसी भी प्रेकार का भायर दो रही नहीं सकता। देखिए दोस्तों अगर आप अपने इश्वर को छोड़ दें लेकिन इश्वर आपको कभी नहीं चोड़ता जैसे एक मापाप जो होते हैं अपने बच्चे को बच्पन में समालते हैं और ब्रद्धावस्ता में वही बच्चे अपने मापाप को छोड़ देते हैं लेकिन फ बाबा आपको छोड़ देंगे, बिल्कुल नहीं छोड़ेंगे, हनुमान जी की पूजा में एक यही तुमिराली बात है, कि आप कुछ दिन की अगर हनुमान जी की पूजा करते हैं, तो पिछली बार जो मैंने प्रश्ण पूछा था, कि हनुमान जी की उल्टी प्रतिमा कहा पे स्थापित है, तो उसका सही उत्तर है इंदोर के सावेर जिले में, और अब उन लोगों के नाम आपके साथ शेयर करती हूँ, कि जिन्होंने मुझे सही उत्तर भेजाता, तो सबसे पहले नाम लेना चाहूंगी सती सर्मा जी का, दूसरा नाम है अपूर्वा सिंग का, आप सभी लोगों को बहुत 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 बढ़ाई और बाबा आपके उपर ऐसे हिक्रे पादिश्टी बनाए रखे, और दोस्तों, अगर आपकी कोई सची अनभूती हो, जो आप हम से शेयर करना चाहते हैं, तो स्क्रीन पर दिये जा रहे हैं, इमेल अटरस पे, हमें मे कर सकते हैं, हमारा प्लियास रहेगा आपको बाबा से जोडने का और बाबा से जोड़ी हुई ऐसे ही अच्छी अच्छी घटनाओं को आप तक पहुचाने का, अब मैं अपना वीडियो आज ये ही कतम करती हूँ, और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो, तो आगे शेयर जदूर कीचेगा, ताकि हनुमान जी के भक्तों की एक चेंसी बनती चली जाए, और मैं बाबा से प्रात्ना करती हूँ, कि मुझे सुनने वाले हर भक्त की हर मनोकामना पूरी हो, और आपके ओपर बाबा की क्रिपादश्टी ऐसे ही बनी रहे, इसी के साथ चैशी राम, च क्या बाबापी